हाई फ्रेंड्स तो आपका स्वागत है मेरे इस वीडियो में जो की कलरिंग का है तो पिछले वीडियो में मैंने ये बनाने का वीडियो दिखाया है जो लोगों ने नहीं देखा है वो जाकर देख सकते हो तो मैं यह पर रेट कलर दे रही हूँ आप अपना मन पसंदिया कलर दे सकते हो filing अटर स्कीन कलर वी दे लेते हैं और हाँ यहाँ पर मैंने जीरो भी का जो पायंट ब्रशा वो यूज कि आपके ओपर डिपेंट करते हैं अगर आप थोड़ी बड़ी पेंटिंग बना रहे हो तो बापर आप बढ़ा भी ब्रॉश यूज़ कर सकते हो हाँ तो रेट कलर था इसलिए मैंने ब्राउंड यूज़ किया है शेडिंग के लिए तो जैसे यलो तो थोड़ा सा आप डार्क यलो यूज़ कर सकते हो ऐसे शेडिंग के नुसार हमें देना है और यहाँ पर हम पूरा जो फैस वगेरा है वहाँ पर भी शेडिंग के लिए कलर कर लेंगे आप इस पेंटिंग को ना डाइमंड से भी डेकुरेट कर सकते हो एट्रेक्टिव लगेगी तो आइस हम बना लेते हैं चलो आइस भी बन गए है जो तील लग होता है वह आप बना लेजिए तो इसका जो पीछे का बैग्राउंड है जो उडन मैंने यह पर यूज़ किया है वह बहुत ही खाली खाली है और जब मैं इस पेंडि को बना रही थी थी तह वह खराबगी हो चुका था इसलिए मैंने सचा पीछे में कलर दे देती हूँ। कि ब्राउंड कलर यूज़ करने वाली है आप कौन सा भी कलर यूज़ कर सकते हों। देख सकते हैं मैंने ब्राउन कलर यूज किया है तो पूरी हमने दे दिया और इसके बाद बहुत खाली लग रहा था इसलिए मैंने एलो कलर के डॉट्स रखे हैं आप चाहे तो डाइमन भी लगा सकते हो तो सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए बाइ